स्टार प्लस की सीरियल Yeh Rishta Kya Kehlata Hai में हमने अब तक देखा कि अक्षरा आरोही से कहती है कि अभिमन्यु ने मुझे माफ़ कर दिया और तुझे भी, और ये सुनकर काफ़ी ज़्यादा आरोही खुश हो जाती है। आगे गोइनकाज और बिरला संगीत की तैयारी में जुट जाते हैं। आगे हर्ष से मंजरी कहती है कि आप शाम को जल्दी आ जाइएगा, अच्छा रहेगा, आज संगीत है ना अक्षरा और अभिमन्यु की, और वो लोग काफ़ी एक्साइटेड भी हैं। तभी हर्ष कहता है कि मैं क्या करूं, मुझे जब वक्त मिलेगा मैं तभी आऊँगा और मुझे नहीं पता है। वेल, हर्ष है जो मंजरी की काफ़ी इंसल्ट करता है और अभिमन्यु आ जाता है और अभिमन्यु कहता है कि अभी तक आप नहीं बदले हैं। तभी यहाँ पर हर्ष कहता है कि मुझे बदलने की ज़रूरत नहीं है, तुम नए लोगों के आने से बदलो। आगे बिरला और गोइनका संगीत के लिए डांस रिहर्सल्स करते रहते हैं। आगे अभिमन्यु और अक्षरा वीडियो कॉल पर बात करते हैं और कायरव आता है और कहता है अक्षरा से कि अभी संगीत से पहले कोई बातचीत नहीं होगी। आगे महिमा लेटर लिखती है और मंजरी के एक्सीडेंट के बारे में सारा खुलासा कर देती है कि यह एक्सीडेंट आरोही और अक्षरा के कार से हुआ था, लेकिन यहाँ पर एक्सीडेंट के लिए यहाँ पर आरोही का नाम नहीं मेंशन करके अक्षरा का नाम मेंशन करती है महिमा और कहती है कि अब ये लेटर सीधे प्राइवेट इन्वेस्टिगेटर के पास जाएगा, जिसके बाद ये लेटर सीधे अभिमन्यु के पास जाएगा, फिर होगा तमाशा। आगे अक्षरा कहती है कि उदयपुर में किसी इवेंट के लिए कुमार सानू आ रहे हैं, आज अगर मेरा संगीत नहीं होता तो मैं भीग जाती, और इनके फ़ोन से ये सारी बातें अभिमन्यु सुन लेता है। अब देखना ये है कि जहां अभिमन्यु और अक्षरा अपने संगीत के लिए काफ़ी एक्साइटेड हैं, तो वहीं यहां पर महिमा करेगी तमाशा। वेल, इस तमाशे से क्या एक बार फिर से होंगे दूर अक्षरा और अभिमन्यु? जानने के लिए देखना ना भूले Yeh Rishta Kya Kehlata Hai. टेलीविज़न के लेटेस्ट अपडेट्स को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।